खोडारत में जितने भी घुफाओ वाstyle वहां होई है जिमें अची तरकल आड़ा करें अचीध तरकल आकर परमान पाए जाते हितने सब कुफाओं के पात करें ठीक है जो भी आज की वीडिय agreement होगी आज की विडियो में how can गवर कर पाएं गो उन यहीं को फाव के विसे में आज हम यहां पर चार्चा करेंगे चलो सुरू करते हैं अपने आज के टॉपिक को चलिए सुरू करते हैं आज के टॉपिक को ठीक है तो सबसे पहला हम बात करेंगे मोर्य कालीन कला के विसे में मौरिय कालिन कला कि विस हम आज हमिया पर बात करेंगे भीसेश करकी गुफाए कला है यहां पर ब्रैकट में लेट लेना गुफाए तो स्बसे पहले जिस गुफा के विसे में हम चरचा करेंगे उस गुफा हम का नाम है जोगी मारा जोगी मारा गुफा के विसे में आज हम यह पर बात करेंगे लेकि जोगी मारा जो गुफा के विसे में आज हम इसलिए बात करें क्योंकि इस गुफा की खोज कहलो या फिर जो गुफा है वो अजन्ता से भी पुरानी है और ये गुफा है मतलब सबसे पुरानी मानी जाती है जिसमें चित्रकला के हमें परमान मिलते है ठीक है हम आदी मानव वाली गुफाओं के उसे में बात नहीं कर रहे है हम कर रहे हैं मोर्य काली इन गुफा के उसे में तो इसलिए ये गुफा अपने समय के हिसाब से सबसे पुरानी मानी जाती है जिनमें चितरकला का हमें साक्से मिलते हैं ठीक है तो चलिए हम इसमें आज विस्तार से बात करेंगे तो सबसे पहले हम इसके समय के विस्तार से बात करते हैं ठीक है इसके हम समय के विशे में बात करते हैं इसका जो समय है वो तीन सो बीसी के आस पास बना गया है ठीक है इसका जो समय है वो तीन सो बीसी के आस पास बना गया है और ये किस काल की है तो ये मोर ये काल की है मौर ये कालीन है उसके बाद इस पर उपर जो है जो समय निर्धारित किया है जिन जिन लोगों ने उसमने अलग-अलग समय दिया है लेकिन 320 ही क्यों माना गया तो उसके पीछे कुछ कारण है ठीक है कुछ कारबन नेंटिंग पर दिती के दुआरा जो टेस्ट कराए गए थे उससे हमें पता चलता है कि इसका जो एक्जेक्ट जो समय है वो 320 के लगबग रहा होगा तो सबसे पहले जो जो जोन मारसल ने कहा जोन मारसल जोन मारसल की अनुसार इसका जो समय था वो एक हजार बीसी एक हजार बीसी माना गया है ठीक है एक हजार बीसी माना गया था जोन मारसल की अनुसार दूसरा डॉक्टर बलाक डॉक्टर ब्लाक की अनुसार इसका जो समय है वो तीन सो बीसी है ठीक है तीन सो बीसी माना गया इसका समय और तीसरा जो है डॉक्टर स्मित डॉक्टर स्मित के अनुसार इसका जो समय माना गया है वो पर्थम सदी इसापूर पर्थम सदी इसापूर ठीक है बीसी का मतलब भी बिफॉर क्राइस्ट होता है ठीक है तो ये भी इसापूर भी है इसको मैं हिंदी में लिख देता हूँ अगर किसी को समझे में ना आए तो इसापूर ठीक है ये मौरियकाल जो था वो इसापूर था लगबख तीन सो साल इसापूर के आस पास था ठीक है चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने कलास को आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगर हमारी कलास आप लोगों को अच्छी लगए तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेयर जरूर कर दीजिएगा जो जानकारी में आपको यहां पर दे रहा हूं बड़ी मुस्किलों से जुटाई गई हैं और बड़ी ऑथेंटिक जानकारी में दे रहा हूं आप कोई भी एक भी कॉश्चिन ऐसा नहीं होगा जो आपसे छुट जाएगा ठीक अगर आप मेरे बनाएवे नोट्स के द्वारा पढ़ते हैं तो चलिए सुरू करते हैं अपनी कलास को आगे बढ़ाते हैं हम बात करते हैं इसकी यस्ठria क्या है किस जगए कहाँ पर है क्या इसकी इस्थिति है उसके सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं कि ये वर्तमान में भी कहां पर है सबसे पहले जो इसका छ्ट्रा आता था वो आता था MP ठीक है MP यानि मद्ध्य पर्देश उसके बाद जब मद्ध्य पर्देश का बटवारा हुआ तो ये 36 गड़ वरा 36 गड़ ठीक है अब ये किस में आती है वर्तमान में कहां पर आती है 36 गड़ में आती है ठीक है अब इसके बाद में ये तो हमने देख लिए कि पहले कहां पर थी अब यहां पर मैं लिख देता हूँ वर्तमान यहां पर लिख देता हूँ पूर ठीक है पहले MP में थी अब वर्तमान समय में जो है यह 36 गड़ में है यह गुफाए में अब इसकी अंदर जो जिला लगता है ठीक है और यहां पर लिख देता हूँ मैं ऐसे जिला उसके बाद में हम बात करेंगे किस नदी के किनारे हैं नदी मतलब कौन सी लगती है इसमें उसके बाद हम बात करेंगे पहाड़ी के किस पहाड़ी पर है ठीक है और देंगे सबसे पहले हम जिले के बारे में बात करेंगे जिलाया रियासत भी कूछ लिते हैं कि किस रियासत के अंतरगत है ठीक है तो यह सरगुजा किस रियासत के अंतरक्त है सर्गुजर 36 कि शर्गुजर रियासत के अंतरक्त है और इसको फो नर्मदा नदी के इस फो looks hard उद्गमिस्तलपा ठीक है तो ये जिला जो है सरगुजा है रियासत भी सरगुजा है अब ये जो नदी है उन्नर्मदा नदी के उद्गमिस्तलपा ये गुफाए पाए जाती है और जो ये पहाडी है किस पहाडी पर पाए जाती है तो रामगड की पहाडी रामगड की पहाड़ी इसे ऐसे Yाद कर सकते हैं तो कि सोले में जो जो सोले फिल्म बनी है उसमें भी रामगड है ठीक है मैंने तो ऐसे याद के थे बाकि आप लोग देख लेना तो रामगड की पहाड़ी पर ये गुफाए पाई जाती है जोग मारा रखि अब देखिए इसको कौ हम आगे बढ़ातें और अब देखिए और एक तीर तीस्थल है किया है यह यह तीर तीस्थल है kü Volunteer curry तीर तीस्थल है अब यहापर कौन सफ तीर तीस्थल है तो यह अमरणात अब अर्नात की पाहड़ी भी इनको बुलाए जाता है ठीक है अब यहाँ पर देखे संक्षा अगर हम बात करेंगे यह तो हमने इस्तित्री की बात की अब हम बात करेंगे इनकी संक्षाओं के विसे ठीक है कितनी संक्षा हैं यहाँ पर ठीक है यहाँ पर विशेस कर ऑ्जा की स्कर जोगी मारा गुफा के पास में इक गुफावर और पाई जाती है जिसे हम सीता बौंगरा जोगी मारा और 비슷 ही के पास में पाई जाती है सीता भौंगरा ठीक है जोगी मारा और सिता बॉंगरा दो गुफाए पाई जाती है यही पर लक्समन बॉंगरा कुछ लोग इसी को लक्समन बॉंगरा बताते हैं कि सिता बॉंगरा ही लक्समन बॉंगरा है कुछ लोग बताते हैं कि ये गुफा अलग है तो ध्यान रखिएगा अगर अलग आती है तो अलग पर टिक करेंगे और अगर एक ही को बताता है तो एक पर टिक करेंगे यहाँ पर विच्छिस कर दो गुफाए पाए जाती है एक जोगी मारा और एक सिता मांग रहा है अब हम बात करेंगे हैं अपर धर्म की कि इस धर्म से संबन देते हैं ठीक है यह गुफाए जो है कि इस धर्म से संबन देते हैं तो यह जैन धर्म से संबन देते हैं जैन धर्म से संबन देते हैं यह गुफाए क्योंकि चंद्र गुप्ति मौर ये जैन धर्म को बानता था इसलिए एक गुफाय जो है जैन धर्म से संबन्दित मानी जाती है अब देखिए इसका हम प्राचीन नाम के भी से में बात करेंगो ठीक है प्राचीन नाम अगर कोई पूछने लगे कि जोगी मारा का प्राचीन नाम क्या है तो इसको प्राचीन नाम दस्वी सताब्दी में जो है दस्वी सताब्दी में इस गुफा को डंडोर के नाम से जाना जाता था डंडोर के नाम से इस गुफा को जाना जाता था इसको जोगी मारा कुफा को ठीक है जोगी मारा कुफा को किस नाम से जाना जाता था दस्वी सताब्दी में डंडोर के नाम से जाना जाता था ठीक है मित्रो किस नाम से डंडोर के नाम से जाना जाता था प्राचीन काल में दस्वी सतावदी में इसी गुफा को ठीक है दोस्तो समझ आया चलिए बढ़ते हैं हम अपने आगे के पॉइंट पर अब देखिए इसको किस किस नाम से और जानते थे ठीक है इसकी विचर्चा हम करेंगे अब देखिए ये तो दस्वी सतावदी के विसे में बात किया हमने अब हम बात करते हैं इसको रामायन काल में इसको क्या करते थे ठीक है रामायन काल में इसको बोलते थे जारखंड ठीक है क्या बोलते थे दोस्तो जारखंड बोलते थे जारखंड ठीक है मित्रो जारखंड क के नाम से इसको बुलाया जाता था रामायनकाल में ओक खोज करता कि कहीं पर कोई प्रमान नहीं मिलता है इसलिए इसका खोई भी खोज करता नहीं बताया जा सकता है क्योंकि आज तक कभी ना तो आयोग नहीं कभी पूछाया ना किसी दूसरे आयोग में ये कोश्चन आया कि जोगी मारा गुफ़ा की खोज दिसने की इसलिए हम बता भी नहीं रहे है क्योंकि इसके प्रमान हमें नहीं मिलते है अब ऐसे ही मैं कुछ भी बता दू तो वो सब नहीं चलेगा इसलिए आप लोग भी इसके खोज करता है इसलिए में ज्याद़ टेंसन मतले ना क्योंकि कोई भी नहीं बता पाएगा इसका खोज करता कौन ठीक है दोस्तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं और बात करते हैं हम इसके आकार के विसे ठीक है इसके आकार के विसे हम बात करते हम ठीक है इसके जो लंबाई है इसके जो लंबाई है वहें 10 फिट है ठीक है लंबाई क्या है 10 फिट है तो लंबाई इसकी है 10 फिट और हम बात करेंगे इसके चोड़ाई के विसे में तो इसकी जो चोड़ाई है वहें 6 फिट ठीक है चोड़ाई है 6 फिट और इसकी जो उंचा भी इसकी कितनी है? 6 फित ही है ठीक है? तो लंबाई चोडाई और उचाई के विसे में हमने बात की लंबाई दस विट चोडाई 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 और उचाई भी 6 फित है इस गुफा की जिसके कारण से इसको लेट कर देखना पड़ता है जोगिमारा गुफा को ठीक है वोकि इसकी उचाई जद है ऊची नहीं अब धर्म के वसे मेन बात करें हम तो जो यह मतल् hour जोग गुफा है जोगिमारा की गुफा की स्भ झैस तो ये बीसिकली ज्यन धर्म से संबंदी थे लेकिन इसके मत पर कुछ विचार अपर कुछ मतभेद हैं ठीक है कि यह किस धर्म से संबंदी थे इसके बारे में कई विद्वानों ने अलग-अलग मत दिये हैं सबसे हम पहले बात करेंगे डॉक्टर ब्लाक के विशे में ठीक है तो कही लोग है जिन्होंने इ इसके उपर अपने मत दिये हैं धर्म के उपर ठीक है चलिए सुरू करते हैं अब बात करेंगे हम सबसे पहले डॉक्टर ब्लाक की विशे में इसके विशे में डॉक्टर ब्लाक डॉक्टर ब्लाक ठीक है तो डॉक्टर ब्लाक ने इसको क्या कहा है ये युनानी कला का प्रभाव इसके उपर बताया है इसका प्रभाव बताया है युनानी कला का ठीक है तो डॉक्टर ब्लाक ने इसके उपर युनानी प्रभाव बताया है युनानी कला का प्रभाव बत कि इसके बाद में बात करते हैं कि डॉक्टर हीराल की विसे में कि डॉक्टर हीराल ने क्या का है यह थोड़ा सा गलत हो गया इसको एरेज कर देते हैं डॉक्टर हीराल ने क्या कहा है डॉक्टर हीराल ने क्या कहा है डॉक्टर हीराल ने इसको बहुत कला बहुत धर्म से संबन्दित माना है इससे संबन्दित माना है बहुत धर्म से डॉक्टर हीराल ने इसको बहुत धर्म से संबन्दित माना है थेकिंब बहुत धर्म से समद्धित माना आ किसने डॉक्TA हीरा लानी है अब हम बात करते हैं राय कर्षंदास के उसे माठ है ठीकिуем टॉक्टर राय कर्षंदास ने क्या कहा है टीकि apology राय कर्षंदास ने कहा है इसको जैन कला ठीक है अब इसके पीछे क्या कारण रहा है चुकि ये 320 में बनी थी ये गुफा और इस टाइम पर काल किसका था मौरिय सामराज्चे का चुकि चंद्रकॉप तो मौरिय जो थे वो जैन दर्म से संबन दे थे इसलिए डॉक्टर राइकरस दास ने यह रुमान लगाया कि यह जो कला है वो जैन दर्म से संबन दे थे ठीक है किस दर्म से संबन दे थे जैन दर्म से और यही मत जो है सरुमान ने हुआ बाद में चलकर जब इस पर और भी रिस सर्च हुई तो पता चला कि यह जो कला है वो जैन धर्म से संबन देता है ठीक है अब देगे असित कुमार हलदार और छेमेंदर नाद गुप्त जिन्होंने इसकी 1914 में परतिली पेतियार की अब असित कुमार हलदार क्या बोलते हैं असित कुमार हलदार बोलते हैं कि इस पर प्राचिन काल में जो है रामगड में जो देवदासिय रहा करती थी उनका प्रभाव इस कला पर देखा जा सकता है कि यूँ कहें कि जो प्राचिन काल में रामगड में जो देवदासिय रहती थी उनी के द्वारा इन चित्रों कर निर्बान हुआ और उनी का प्रभाव इन चित्रों पर देखा गया है वसिद्गुमार हलदार के बारे में ये कथन है मpl़ल की मोई वसिद्गुमार हलदार ने ऐसा कहा है ठीक है तो इस पर प्राचीन काल में जो देवदासे रहा करती थी उनका प्रभाव इन गुफाओं में देखा जा सकता है और ये जो गुफाए थी वो इनके रहने का इस्थान था ठीक है जो देवदास ये थी वो इनके रहने का इस्थान था चलिए पेश हम उपर करते हैं और अपनी क्लास को आगे बढ़ाते है पेश उपर करते हैं और अपनी क्लास को हम आगे बढ़ाते हैं चलिए बात करते हैं जोगी मारा गुफा के विसे हमें ठीक है जोगी मारा गुफा कि अनुकरतियों के बारे हम बात करते हैं ये अनुकरतिया है इसको हम ठीक कर लेते हैं ठीक है पहले पूरा लिखे लेता हूँ चित्र कर ला तो इसको थोड़ा ठीक कर ले ठीक है तो जोगी मारा की अनुकरतियों के विसे हम बात कर रहे हैं ये आकरतिया गल्त लिखा गया है ठीक है इसको ठीक कर लेते हैं तोड़ा इसको अनुकरतियों कर लेंगे ठीक है अनुकरतियों तो मित्रों आब हम जोगी मारा कुफा की जो अनुकरतिय छेमेंद्र नाद गुपट, टेंगे दो लोग थे, अशित कुमार हलदार और छेमेंद्र नाद गुपट, इन्होंने 1914 इतोड़ा में, इतने में, 1914 हैस्वी में, इनकी अनुकृतिया तेयार केले, असित कुमार हलदार और शेमेंद्र नादकुप्त इन दोनों ने 1914 में इनकी अनुक्रतियत तयार की इनकी जोगी मारा को फ़गे चित्रों ठीक है यहां तक समझगा है आप लब को ठीक है चलिए एक लास को आगे बढ़ाते हैं और अपने नेक्स्ट पॉइंट की और चलते हैं लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ने गया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और अगर वीडियो अच्छे लगते हैं प्लीज लाइक जरूर करें चलिए अब देखिए हलदार ने क्या का हलदार ने इन चित्रों को जो है साथ भागों में बाटा है ठीक हलदार ने इन गुफा चित्रों को साथ भागों में बाटा है या यूँ कह सकते हैं कि हलदार ने इन गुफा में पाएगे चित्रों को साथ चित्र बाना है ठीक है यार साथ भागों में बाटा गया है लेकिन कुछ विद्वान है जो इन आठ भागों में बाटते हैं मतलो आठ परकार के चित्र यहां पर बताते हैं ठीक है तो कितने भागों में आठ भागों में लेकिन हल्दार ने कितना का है हल्दार ने साथ भागों में इन चित्रों को विभाजित किया है ह plyen के आठाट के बारे में कोई निए बात करता जादे से ज्यूंय क्या बनेगा है कि हल दाजने जो कि मारे चित्रों को कितने बागों बाता है तो साथ बागों बाता ऐं आप यह ध्यान रखिए ठीक है यह महत्तपूर्ण है और कई बारा आच चुका है क्वेश्चन में तो इस बात को ध्यान रखिए आप लोग अब अपने अगले पाइंट को पेस थोड़ा ओपर कर लेते हैं अगर पीडियाफ को गए तो मैं इसका पीडियाफ भी डाल दूगा लेकिन आप लोग पहल अब हम बात करते हैं जोगी मारा गुफा को थोड़ा सा और विस्तार में बढ़ते हैं जोगी मारा गुफा को थी यह है थोड़ा पानी पी लेता हूंगा उसके बाद हम बताते हूं अब देखें यहाँ पर कुछ नौट लिखेगा ठीक है जो मैं यहाँ पर लिखा हूंग आप लोग उसको लिख लिजेगा ठीक है तो इसी गुफा में सभी चित्र प्राप्त हुए है ठीक है जोगी मारा गुफा में जो चित्र प्राप्त हुए है सब यसी गुफा में चितर प्राप्त हुए है ठीक है इसके पास में गुफा और भी थी सिता ठाल लक्समन ठाल भी उसको कहा जाता है ठीक है तो ये दो गुफाई थी लेकिन सबसे ज़्यादेが urt जो चितर मिले हैं वो जो किमारा वो मिले है और इसमें जो मुख्य चित्र थे वो कुमूदनी के फूल पर नगते करता हुआ यूगल है कुमूदनी के फूल पर नगते करता हुआ यूगल ठीक है इसका मुख्य चित्र है ठीक है वाटर ले ली या फिर कुमूदमी के फूल ठीक है वाटर ले ली या कुमूदमी के पुस पर निट्टे करता हुआ यूगल ठीक है वेस्तो और भी चित्र है लेकिन सबसे ज़्यादा यही चित्र पूछा जाता है इसलिए इसे के बारे में बता रहा हूँ ज्यादा चीजें मत पढ़ियेगा औरना कन्फ्यूज हो जाओगी ठीक है ठीक है तो अब देखिए आपड़े गजग्रह था गजग्रह था ठीक है क्या था गजग्रह यह पूछ लिए जाता है कि बारो इसमें रंगों की बात करेंगे हम जो रंग संकतिस्में यूज की गई है जो भी मारा वुफा के चित्रों में जो रंग पड़ियोग हुए हैं उनके भी से में बात करेंगे जो रंग यूज हुए हैं वो आपके लाल, काला, पीला और सफेद कौन कौन से लाल, काला, पीला और सफेद छार प्रकार के डंग यूज किये गए हैं इसमें ठीक है नौट डॉल लेगा हम देते हिसके प्रष्ट भूमी के curious your만 करते हैं, अंदो ख्रिम को छी और आथ करते हैं जा मी इसकी जा प्रष्ट भूमी थी और के सिता बोन कर उसे में बात करते हैं तीन हसला प्रष्म्रूम्य के मैं बात करें हैं पहले इससे समझा देटा हम थी जो सीता बंगरा लिए प्रेख्षाग्रे थे किया था उससे प्राचिनतम और उससे प्रेख्षेग्रे कह जाता है मतलब सबसे पुराना जो मरें से पुराना जो वो सीटा भोंगरा थी ठीक है यह सको नाट्यसाला भी कहा जाते थैंkick नाट्यसाला ठीक है इसे प्राचीन में सब प्रेक सक रहे πάeds में और कि अधर कहा जाता है या माना जाता है हे त्रिक हैं बाद मैं इसे वरुनदेवता का मंदेर हम भी कहना लेगे तो अगर पूछा जाए कि सिता बंगरा क्या है तो यह क्या है यह वरुन देवता का मंदेर है ठीक है बाद में से क्या कहा जाने लगा वरुन देवता का मंदेर वरुन देवता का मंदेर कि यह से वरुन देवता के मंदेव माना गया तीसरा पॉइंट है हमारा कि जो सीता बोगरा की जो गुफा है उसमें जो चित्र बने हैं उन चित्रों का एक सुत्मु का नामक देवदासी ने बनाया था जेली नामक पनाय का देवदीन नामक देवदासी ने जोगिवारा में बनाया अपने प्रेमी देवदीन की आदों में बनाय थे democrat and सुतन का और देवदीन के प्रेम संबंदों से संबंद दीता है यह चीत्र ठीक है दोस्तों यहां तक समझ मैं आप लोगों को चलिए आगे बढ़ते हैं तीन पॉइंट है जादे मैं इस लेनी लिखवा रहा है क्यों जो मैन मैन चीज़ें बस वो पड़ हो बाकी इतर उदर की जो बाते हैं वो आएंगी ही नई पेपर में तो इसलिए मैं आप लोगों को लिखवा भी नहीं रहा हूँ इससे आपको भी समय बचेगा और मेरा भी समय बचेगा ठीक है जो मैन मैन पॉइंट है बस वो याद करो वही पढ़ो अथेंटिक पढ़ो थोड़ा पढ़ो ज्यादा पढ़ने से अच्छा है कि थोड़ा पढ़े अच्छा पढ़े है ठेक है अच्यले पेजों पर करते हैं। और अपनी नेक्सट पॉंट के और चलते हैं। तो यो प्रश्ट भूमी कैसी थी इसके। जोगी मारा की जो प्रश्ट भूमी थी थोड़ा गल्त हो गया दुबार ले देते हैं यहाँ पर ले देते हैं प्रश्ट भूमी जोगी मारा गुफा में जो चित्र बनाए गए हैं उनकी जो प्रश्ट भूमी हैं उनकी प्रश्ट भूमी सफेद रंग का इस्तिमाल किया गया है कैसा सफेद रंग का इस्तिमाल किया गया है प्रश्ट भूमी खौद बार पूछा गया है कि जो गुमारा की जो गुफा है वो उसकी पेश्ट पुमी कैसी है तो सफेद है अब देखे हासियों के विसे हम बात करेंगे हम इसके जो हासिय है वो पीले रंग के बनाए गए कैसे रंग के बनाए गए पीले रंग के बनाए गए हासिय ठीक है और जो इसकी सीमा रेखा है जो चित्र बनाए गए है जो चित्र बने है उनकी जो सीमा रेखा है जो आउट लाइन है ठीक है सीमा रेखा जो आउट लाइन से है वो लाल रंग से बनाए गहरे लाल रंग से ठीक है कैसे लाल रंग से गहरे लाल रंग से तो आप लाल रंग याद रखिएगा एक्जाम में लाल रंग आएगा कि इसके जो बहरी आउट लाइन है वो किस रंग से बनाए गए तो लाल रंग से बनाए गए या फिर गेहरे लाल रंग से बनाए गए ठीक है प्रश्ट बूमी सफेद खासी पीले और सीमा रिखा लाल रंग से बनाए गए ये पॉइंट याद रखिएगा आप लोग ठीक है इसके बाद में हम बात करेंगे कुछ महत्पून तक्तियों के विसे में जो जोगी मारा के गुफा के बारे में कहे जाते है ठीक है कुछ महत्पून तक्थियों के विसे में बात करेंगे हम जो जोगी मारा गुफा के विसे में कहा जाते हैं तो इसमें हम सबसे पहले सबसे पहले बात करेंगे हम इसमें तुम्हारा सबसे पहला पॉइंट है वह है वित्ती चितरन की जो कला है वो भारत में जोगी मारगुफा से प्रहाइन होती है ठीक है तो पहले हम हेडिंग डालें कुछ महत्पुन तत्पित ठीक Q. प्रेला पॉइंट रहेगा हमारा वित्ती चित्रन की इकला भारत में जोगी मारा गुफा से प्रारम्द होती है कला चेंज कर लेका है वित्ती चित्रों की सुरुवात यह यूँ कहें कि वित्ती चित्रन की कला भारत में जोगी मारा गुफा से प्रारम्द होती है जो की मारा गुफा से प्रारंब होती है ठीक है तो यह आजनता से भी पुरानी गुफाए हैं जहां पर हमें चित्र प्राप्त होते हैं लेकिन उन्ही चित्रों को traveling को आदेम कला के नाम से जानते हैं और यह जो चिट्रें यह गुभ फाँ चित्रों को सपर, ठीक की है। इन बित्ती चित्रों में पसुपकसी , anniversary bers, मकान , तालाब, पust, आदि कांकन हमें यह पडिखाये दीता है। तो इन बित्ती चित्रों में पसू पक्सी, पुस्प पक्सी, इस त्री पुरूस, चिक इसको में तोगर दुबारे लिखते हूं, पुरूस, तोगर गल्द लिखा गरूस, पुस्प पक्सी, इस्त्री पुरूस, मिटोई देता हूं, चिक इसको में दुबारे लिखते हूं, इस्त्री पुरूस, मकान तालाब, पुस्प आधी कामकन यहां पर दिखाई देता है, आधी कामकन यहां पर दिखाई देता है, आधी कामकन यहां पर दिखाई देता है, तीसरा पॉइंट है, जोगी मारा के जो गुफा के जो चित्र है, और भर्वत के स्टूपों के समान बोने वे नाटे छोटे वे मोटे बनाए गरे ठीक है तो जोगी मारा के जो गुफा चित्र है वो किस से मिलते जूते है जिस पर मतलब किसका प्रभाव इन चित्रों पर पढ़ा है तो साची और भरुत के जिए स्टूपे हैं उनके उपर जो आकरते उके दी गई हैं उनका प्रभाव जोगी मारा कुफा के चित्रों पर प बोने नाटे छोटे और मोटे अकरतियों के चित्र बने हैं जिस कारण से हम कह सकते हैं कि जो कि हमारा गुफा के चित्रों पर भरहुत और साची के स्थुपों की कला का प्रभाव पड़ा है ठीक है जी अब हमारा चोथा पॉइंट है और बहुत महतुपों पॉइंट है बहुत बार एक्जाम में पूछा गया है तो आप नोट कर लिजेगा इसको जो कि हमारा की जो गुफा है उसकी जो आप दिया वो आजन्ता की गुफा से पहले की है ठीक है जो कि मारा की जो गुफा है उसकी जो आप दिया है जबकि जो कि मारा की गुफा है तो यह लगबग सो वर्स पूर बनाई गएती है जमतागी गफा से ठीक है यहाँ पर हमारा जोगी मारा गफा कंप्लीट होता है दोस्तों मैं एक बाद फिर से आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर कोई पॉइंट रह गया है तो उसको हम बाद में देख लेंगे वैसे तो सारे पॉइंट बने आपर क्लियर करा दिया है लेकिन अगर कुछ रह जाता है तो वह हम बाद में देख लेंगे ठीक है तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताए वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करना हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ में सेयर जरूर करना आप लोग ताकि हमें इसी प्रकार से मोटिवेशन मिलता रहे है और हम इसी प्रकार से आपके सेवा में आगे बढ़ते रहें आपके लिए फ्री में कंटेंट उपलब कराते रहें तो हमारी नई वीडियो के अब डेटा आप लोगों को मिलती रहे हैं ठीक है मत्रों आज के लिए विस्ट में चलिए गुर्बाय टाटा और बाय बाय जैहिंद बंदे मांत्रों